अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ doodh dulari, जिसके लिए हमें चाहिए बारह से पंद्रह मैंने रंगीन गुलाब जामुन ली है, थोड़ी सी किशमिश है, ड्राई फ्रूट लिए हैं मैंने जिसमें बादाम, पिस्ते और काजू हैं। ये आपकी चॉइस है कि आप जितने लेना चाहें। फाइव टेबल स्पून चीनी है। दो तरह की मैं जेली यूज़ कर रही हूँ, ग्रीन और रेड। जेली बनाने के लिए एक कप पानी लें, उसको बॉईल करें। जब उसमें बॉईल आ जाए तो उसमें आप जेली का पैकेट डाल दें। थोड़ा सा पकाने के बाद आप उसको जमा दें और फिर उसको कट कर लीजिए। फोर टेबल स्पून मैंने कस्टर्ड पाउडर लिया है, हाफ़ कप रंगीन सेवइयाँ हैं, एक कप रबड़ी है और एक कप मैं कॉकटेल यूज़ कर रही हूँ और दो किलो दूध। तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक पैन में दूध डालेंगे। दूध को बॉयल आने तक पकाएंगे। दूध में हमारे बॉयल आ गया है। अब हम इसमें रंगीन सेवइयाँ शामिल करेंगे। फ्लेम मैंने मीडियम ही रखी हुई है। पाँच से दस मिनट के लिए इसको पकाएंगे। पकाते वक्त आप चमचा चलाते रहें ताकि हमारा दूध लगे नहीं। दस मिनट में हमारी सेवइयाँ अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गई हैं। अब मैं इसमें चीनी शामिल करूँगी। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से शामिल करें, क्योंकि अभी इसमें हमें रबड़ी भी डालनी है और गुलाब जामुन भी शामिल करनी है। मिक्स करेंगे इसको। चीनी शामिल करने के बाद मैंने ये कस्टर्ड पाउडर में थोड़ा सा दूध डाल के इसका पेस्ट बना लिया है। अब मैं ये शामिल करूँगी इसमें। इसको डालते जाएं और चमचा चलाते जाएं ताकि गुठलियाँ ना बने। फ्लेम मैंने मीडियम ही रखी है। इसको थिक होने तक पकाएं।
मैंने इसमें स्ट्रॉबेरी कस्टर्ड पाउडर यूज़ किया है। आप चाहें तो इसमें कॉर्नफ्लोर या अपनी पसंद का कोई भी फ्लेवर यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको लग रहा है कि ये अभी थिक नहीं हुआ है तो आप इसमें थोड़ा सा कस्टर्ड और शामिल कर सकते हैं। पाँच मिनट इसको और पकाएंगे हाई फ्लेम पे। ये देखें हमारा कस्टर्ड जो है वो थिक हो गया है। मैंने इसमें six tablespoon custard powder शामिल किया है। अब हम फ्लेम को करते हैं ऑफ और इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अब ये हमारा कस्टर्ड जो है ये ठंडा हो गया है और थिक भी हो गया है। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट शामिल करेंगे, कॉकटेल शामिल करेंगे, मिक्स करेंगे, रबड़ी शामिल करेंगे, मिक्स करेंगे इसको। रबड़ी डालने के बाद इसको मिक्स करेंगे, जेली डालेंगे, थोड़ी सी डालेंगे, थोड़ी सी बचा के रखेंगे, गुलाब जामुन शामिल करेंगे और इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये हमारी मज़ेदार सी doodh dulari तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो उसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में ज़रूर बताया करें कि आपको कैसी लगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।